Hello friend, कैसे हैं आप लोग? मैं राजेश, आपका अपना चैनल गवर्नमेंट जॉब अपडेट में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि JSSC CGL, जी हाँ तो सीजीएल और एलडीसी की जो vacancy निकली है उसी के previous year question के बारे में। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, पोस्ट है एलडीसी क्लर्क और सीजीएल का, और इसका पीटी 2015 में जो एग्जाम हुआ है उसी का previous year question पूरा 100 क्वेश्चन को हम लोग डील करने वाले हैं फ्रेंड। तो प्लीज़ आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज़ स्किप नहीं कीजिएगा और चैनल में पहली बार विजिट किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ को लाइक कीजिएगा फ्रेंड और अपने फ्रेंड को प्लीज़ शेयर जरूर कीजिएगा। इससे हम लोग को थोड़ा मोटिव मिलता है दोस्तों और वीडियो बनाने में आप लोग के लिए थोड़ा मेहनत करने में थोड़ा अच्छा लगता है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक वीडियो को ज़रूर कीजिएगा। चलिए फ्रेंड, तो हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड, ये आपका इंग्लिश में दिया गया है, यहाँ पर हिंदी से दिया गया है फ्रेंड। और इसका वीडियो जो आपका आज इसका PDF है Telegram group में मिल जाएगा, जहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और पूरा क्वेश्चन को अपने से पढ़ सकते हैं और डील भी कर सकते हैं। इसमें आपको आंसर भी बताया जाएगा, उसके आसपास जो रिलेटिव सब क्वेश्चन भी बताया जाएगा और आंसर भी बताया जाएगा। चलिए तो हम लोग हिंदी वाला को डील करते हैं और इसमें देखते हैं कि क्या आपका आंसर होगा और पूरा हम लोग क्वेश्चन, पूरा हंड्रेड क्वेश्चन हम इसमें डील करने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि उस पौधे का नाम बताइए जिसका प्रयोग रक्तचाप यानी बीपी के उपचार के लिए किया जाता है वो और केवल भारत में पाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, इसमें बहुत सारा क्वेश्चन आसपास से मिलेगी, केवल भारत में पाए जाने वाला पौधा का नाम बताएं या फिर उस पौधा का नाम बताएं जिसे बीपी का उपचार किया जाता है। तो पौधा कौन सा है दोस्तों? इसका हो जाएगा डी, सर्पगंधा। जी हाँ दोस्तों, सर्पगंधा जो पौधा है वो भारत में पाया जाता है जो बीपी के उपचार के लिए किया जाता है। ठीक है फ्रेंड, तो हम लोग जल्दी जल्दी आप बाकी क्वेश्चन को डील करते हैं। दो नंबर आते हैं, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहाँ पर स्थित है? तो दो नंबर का आपका जो आंसर हो जाएगा वह डी हो जाएगा, अजमेर। अजमेर में आपका जो है दरगाह उपस्थित है। ठीक है फ्रेंड, तीन नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा। सो इसी टाइप का क्वेश्चन आपका जो सीजीएल में और एलडीसी में पूछे जाएंगे, तो आप लोग प्लीज़ देख लीजिएगा, इसी टाइप से आपको पढ़ना भी है। तीन नंबर देखिए, महाराष्ट्र सरकार ने थाने के किर्क क्षेत्र को इनमें से किसके लिए अभ्यारण्य घोषित किया किया गया है? ठीक है दोस्तों, तो तीन का हो जाएगा ए, ठीक है, मराल, मराल फ्लामिंगो, फ्लामिंगो। ठीक है दोस्तों, चार नंबर देख लीजिए कि महाराष्ट्र की दूसरी राजधानी क्या है? तो महाराष्ट्र की दूसरी राजधानी दोस्तों नागपुर है। बहुत दोस्तों मारते हैं नासिक, पुणे, तो नहीं है, तो महाराष्ट्र की जो है दूसरी राजधानी आपका नागपुर है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए पाँच नंबर देख लीजिए, पाँच नंबर है दोस्तों, यह करंट अफेयर है, निम्न में से कौन सा पुस्तक मैन बुकर 2015 का शॉर्ट लिस्ट में है? तो पाँच का हो जाएगा इसका a brief history of seven killings, तो ये वाला आपका जो हो जाएगा। तो आप लोग देखिए मैन बुकर पुरस्कार जो मिला है 2021, 22, 23 सब में आप लोग जो है ये लोग पढ़ के जरूर जाइएगा। ठीक है, नेक्स्ट देख लीजिए आपका नेक्स्ट प्रश्न है छः नंबर कि ताना आंदोलन की शुरुआत किसने किया गया है? तो दोस्तों आप लोग झारखंड की तैयारी करते हैं तो आप लोग को पता होगा कि ताना आंदोलन का शुरुआत किसने किया है। तो ये आपका हो जाएगा ये सी नंबर कि आपका जो है जन्ना उरांव जो है, जतरा उरांव, ये इन्होंने आपका जो है ताना आंदोलन की शुरुआत किया गया था। काफ़ी जगह में ताना भगत या फिर जतरा उरांव, ठीक है फ्रेंड। सात नंबर आप लोग देख लीजिए, साथ में इनमें से कौन सी भाषा द्रविड़ भाषा परिवार का भाग नहीं है? देखिए दोस्तों यहाँ पर ध्यान से पढ़िए, भाग नहीं है। काफ़ी दोस्तों है में आपका क्लिक करके निकल जाते हैं, यहाँ पर पढ़ लीजिए क्वेश्चन को, भाग नहीं है। तो सात का आंसर हो जाएगा आपका कोकनी। कोकनी जो है इसमें जो है द्रविड़ भाषा परिवार का भाग नहीं है, बाकी ये तीनों है। तो इसे आप लोग नोट करते जाइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग आठ नंबर देते हैं, प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो प्रथम अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था, ये सब आप लोग नोट कर सकते हैं। आठ का जो हो जाएगा आपका बी नंबर रियो डी जेनेरियो में आपका जो है हुआ था प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन, ठीक है दोस्तों। कब हुआ था आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। नेक्स्ट है आपका नौ नंबर कि रामचरितमानस के रचयिता कौन थे? तो रामचरितमानस के रचयिता कौन थे फ्रेंड? तुलसी गोस्वामी जो है, गोस्वामी तुलसीदास जो है, ये इनके रचयिता थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए दस नंबर कि उलगुलान आंदोलन किसने नेतृत्व में आरंभ किया था? तो किसने किया दोस्तों? आपका बी हो जाएगा बिरसा मुंडा ने, ठीक है। तो बिरसा मुंडा की मृत्यु कब हुई थी, नीचे आप लोग लिखिएगा जरूर, ठीक है। नेक्स्ट आप लोग का देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन देख लीजिए आप लोग। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से किस नियम के अंतर्गत कामगारों को बिना अनुमति के चाय बागानों में छोड़ना निषेध है? तो किस आपका जो है अनुमति, किस नियम के, ठीक है कारण, तो इसमें आप लोग देखिए ग्यारह नंबर का जो हो जाएगा सी, इंग्लैंड के एमिग्रेशन अधिनियम 1859, ये आपका जो है सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आप लोग देख लीजिए, नेक्स्ट आपका बारह नंबर, उस ग्रह का नाम बताइए जो सूरज से लगभग डेढ़ सौ मिलियन किलोमीटर दूर है। तो इसमें उस ग्रह का नाम क्या है दोस्तों? ये सी हो जाएगा पृथ्वी। अपना पृथ्वी जो है वो डेढ़ सौ मिलियन किलोमीटर दूर है सूरज से, ठीक है फ्रेंड। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए तेरह नंबर, निम्न में से कि कौन सा अनुच्छेद भारत का राज्यों का एक संघ घोषित करता है? तो अनुच्छेद आपका जो हो जाएगा एक, जैसे अनुच्छेद एक जो है पूरा राज्यों का एक संघ को घोषित करता है, यह भारत का एक राज्य होना चाहिए, अनुच्छेद एक, ठीक है फ्रेंड। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए, नेक्स्ट प्रश्न है चौदह नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सा सा एक भारत का सबसे लंबा राष्ट्र मार्ग है, यानी कि एन एच है। तो एन एच जो कि दोस्तों सेवन जो था, और वर्तमान समय में दोस्तों आप, आप लोग बताइएगा एन एच जो है एन एच फोर्टी फोर, वर्तमान समय में एन एच फोर्टी फोर जो है भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। ये पुराना है, 2015 तक था, जो अभी वर्तमान समय में एन एच फोर्टी फोर हो गया है। कहाँ से कहाँ तक है दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स पे जरूर लिखिएगा, ठीक है। नीचे और हम लोग देखते हैं कि क्रिप्टो मुद्रा का प्रथम रूप क्या है। तो क्रिप्टो मुद्रा का प्रथम रूप क्या है दोस्तों? ए नंबर हो जाएगा बिटकॉइन, ठीक है फ्रेंड।
नेक्स्ट प्रश्न है फ्रेंड सोलह नंबर आप लोग दे सकते हैं कि एन डबल एस ओ का उद्देश्य क्या है? किसका उद्देश्य क्या है? बी नंबर क्या आंसर का देश या राष्ट्रीय आयोजना एवं नीति आवश्यकताओं के उद्देश्य के लिए सांख्यिकीय एवं अन्य जानकारी को प्रदान करना, ये एन डबल एस का उद्देश्य है। इसी टाइप का आपको क्वेश्चन पढ़ना है दोस्तों, ताकि आप लोग प्रीवियस ईयर का मतलब ये होता है कि प्रीवियस ईयर में किस तरह का क्वेश्चन पूछा है उसी ढंग से हम लोग पढ़ेंगे और अपने एग्जाम को क्रैक करेंगे। ठीक है, नीचे आप, आप लोग देख लीजिए सत्रह नंबर, राज्यपाल इनमें से किस व्यक्ति को रिपोर्ट करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, भारत के राष्ट्रपति को। जी हाँ तो यदि राज्यपाल है कि राज्य में आपका राष्ट्रपति शासन लगाना है तो वो जो है राज्यपाल राष्ट्रपति को रिपोर्ट देगा कि ऐसा ऐसा बात है। ठीक है, तो राज्यपाल किसको भी रिपोर्ट करता है? भारत की राष्ट्रपति को। अठारह नंबर देख लीजिए कि Kartik Chandran MacArthur fellow genius grant 2015 से पुरस्कृत किया गया, वह किसके प्रोफेसर है? तो 18 नंबर का जो आपका हो जाएगा वो बी हो जाएगा, पृथ्वी और पर्यावरण विज्ञान के वो प्रोफेसर है। ठीक है, इस टाइप का आपको जो है करंट अफेयर भी पढ़ना है। नीचे देख लीजिए नेक्स्ट नंबर उन्नीस नंबर देखिए, इसरो या ए डबल ए द्वारा एयरलाइंस के बेहतरीन प्रबंधन हेतु J P S G O navigation प्रणाली विकसित की गई, इसे किस परिवर्णी शब्द से जाना जाता है? तो उन्नीस नंबर का जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा गगन। गगन नाम से ये आपका जो है पुकारा गया है, जो आपका जो नेविगेशन जो आप विकसित किया गया है प्रणाली वह गगन नाम से पुकारा गया है। ठीक है फ्रेंड, नेक्स्ट आपका प्रश्न है बीस नंबर, राइट इंडिया अभियान जिसके साथ प्रति स्नयो और अमीश जैसे बहुत ही बहुत से प्रसिद्ध लेखक जुड़े हैं, इनमें से किसकी पहल किया गया है? ये राइट इंडिया के अभियान से बहुत सारे लेखक या प्रसिद्ध जी जुड़े हुए हैं, वो किसकी पहल यानी कि किस अभियान से जुड़े हुए हैं, इसी के बारे में कहा गया है। तो बीस का हो जाएगा द टाइम्स ऑफ इंडिया से। ठीक है दोस्तों, द टाइम्स ऑफ इंडिया से जुड़े हुए हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए सब करंट अफेयर है दोस्तों कि इस टाइप का आपका करंट अफेयर आप लोग को पढ़ना है। ठीक है, यहाँ पर आप लोग देखते हैं वो प्रसिद्ध अभिनेता जिन्होंने फ्रेंचाइज स्टार ट्रक में स्पोक की भूमिका अदा की थी, जिन जिनका फरवरी सत्ताईस फरवरी 2015 में निधन हो गया, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम था लियान, देखो लियोनार्ड निमॉय उनका नाम था। ठीक है फ्रेंड, नाम थोड़ा विचित्र विचित्र टाइप का है। ठीक है, बाईस नंबर देखिए, बारहवीं पंच पंचवर्ष योजना के समय अवधि क्या है? तो आप लोगों को सब पता होगा दोस्तों, बहुत काफ़ी स्टूडेंट के पता होगा। तो इसका जो है आंसर हो जाएगा 2012 से 2017 के बीच आपका बारहवीं पंचवर्षीय योजना है। आपका जो है पहला पंचवर्षीय योजना कब हुआ, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। ठीक है, नीचे देखिए तेईस नंबर, तेईस नंबर यह है, महाराष्ट्र की कौन सी भाषा भाषा गंभीर रूप से लुप्त होने के कगार पे है? महाराष्ट्र की एक कौन सी भाषा है दोस्तों जो लुप्त होने के कगार पे है? तो आपका देखिए तेईस नंबर जो आंसर हो जाएगा वो है ए, मेहली जो भाषा है दोस्तों काफ़ी न्यूज़ में आया था 2015 के आसपास में और अभी भी न्यूज़ में आता है कि मेहली भाषा जो महाराष्ट्र की जो भाषा है वह लगभग लुप्त के कगार में है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है आपका यक्षगान किस राज्य के लोक थिएटर है? तो आप लोग सब जानते हैं यक्षगान ये कर्नाटक के आपका लोक नृत्य है, केरल का आप लोग जानते हैं, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश का। तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। ठीक है, इसके ऊपर हम एक वीडियो भी बनाए हैं, मेरे चैनल पर भी जाकर जा सकते हैं, पूरा लोक नृत्य पर एक वीडियो है दोस्तों ट्रिक के साथ है। ठीक है, पच्चीस नंबर हम लोग देख लीजिए, उन्नीसवीं सदी में जब भारत में पश्चात शैली परिधान आए तो सबसे पहले पहले इन अंगीकार करने वाले लोग कौन थे? ठीक है, तो पच्चीस नंबर का जो ऑप्शन आंसर हो जाएगा सी, पारसी लोग जो है उन्नीसवीं सदी में यह आपका जो शैली का परिधान आए थे और सबसे पहले इन्होंने अंगीकार करने वाले लोग थे पारसी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए छब्बीस नंबर, अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी के संस्थापक कौन थे? तो छब्बीस नंबर का आपका आंसर हो जाएगा मौलाना, जो मौलाना मोहम्मद अली जो थे वो आपका जो है अखिल भारतीय खिलाफत कमेटी के संस्थापक है। फ्रेंड यदि हम कुछ गलत बता रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट में आपको उसको ज़रूर सुधार कीजिएगा। फ्रेंड इतना क्वेश्चन डिस्कस करते हैं तो थोड़ा बहुत गलती हो सकता है, हम भी आदमी हैं, तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर उसको सुधार करने की कोशिश कीजिएगा। ठीक है, नीचे देखिए सत्ताईस नंबर हम लोग देख सकते हैं। सत्ताईस नंबर है आपका कि वेटिकल्चर से आप क्या समझते हैं। देखिए वेटिकल्चर एक आपका जो है बोला साइंटिफिक भाषा में बोला जाता है वेटिकल्चर क्या है, तो आपका जो सत्ताईस नंबर का जो आंसर हो जाएगा डी, अंगूर की खेती को वेटिकल्चर कहते हैं। ठीक है फ्रेंड, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है एम एम आर पुआमा 2015 किस क्षेत्र में पुरस्कार को अर्जित किया है? ठीक है, तो अट्ठाईस नंबर को आपका जो है सी हो जाएगा खेल कूद, खेल कूद में जो है ये आपका जो पुरस्कार किया गया था, ये करंट अफेयर है। ठीक है, नेक्स्ट है उनतीस नंबर, गठबंधन सरकार से आप क्या समझते हैं? यानी गठबंधन को सरकार होता है जो दो पार्टी आपस में मिलती है उसे गठबंधन का सरकार कहते हैं, तो बताए गठबंधन की सरकार से आप क्या समझते हैं? ठीक है, तो उनतीस नंबर का आपका आंसर हो जाएगा ए, विशेष रूप से एक सरकार का गठन करने वाला राजनीतिक दल संयुक्त कार्यवाही के लिए एक अस्थायी संबंध होता है। देखिए तो संयुक्त रूप से जो है एक अस्थायी संबंध को ही कहते हैं, ए नंबर हो जाएगा। जैसे कि आप लोग जानते हैं अभी चुनाव है तो आप लोग अभी जान जाएंगे कि गठबंधन की सरकार अभी बहुत चल रही है। ठीक है, तीस नंबर देख लीजिए। अब हाल ही में नासा टेलीस्कोप ने सौर गतिकी वेधशाला के माध्यम से कौन सी दुर्लभ खगोलीय घटना को कैप्चर किया था? तो तीस नंबर का ऑप्शन आंसर हो जाएगा A, double helix, double helix का जो आपका जो है कैप्चर किया था। ठीक है, इकतीस नंबर देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा अंग मानव महिला प्रजनन प्रणाली से संबंधित नहीं है? ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग मानव महिला प्रजनन जो प्रजनन प्रणाली से संबंधित नहीं है? ये नहीं वाला क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से ही पढ़िएगा। ठीक है, थर्टी वन का देखिए इसका अंदर हो जाएगा शुक्रवाहिका, ये आपका जो है महिला में नहीं, यह आपका जो है पुरुष में पाया जाता है, ठीक है। बाकी ये सब महिला में पाया जाता है, ठीक है, गर्भनाल, गर्भाशय, अंडाशय सब, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टी टू को नंबर कि खटवास को वसा तेल के ऑक्सीकरण के रूप में परिभाषित किया जाता है, जिससे बत्तीस नंबर का क्या होगा, यह सी हो जाएगा, भोजन का स्वाद और गंध दोनों बदल जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टी थ्री, अमीटर वह उपकरण है जो देश को मापता है। तो क्या चीज़ को मापता है फ्रेंड, तो यह आपका जो होगा केवल एक सर्किट के इलेक्ट्रिक करंट को नापता है। तो एमीटर क्या नापता है, इलेक्ट्रिक करंट को नापता है, और आपका वोल्ट मीटर क्या होता है, यह वोल्टेज को नापता है, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं, थर्टी फोर देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा एक पाचक ग्रंथि के बारे में सही है? तो निम्न में से कौन सा एक पाचक ग्रंथि के बारे में सही है? तो थर्टी फोर का आप जगह सी, पाचन एवं अंतःस्रावी दोनों का एक भाग है। पाचन एवं अंतःस्रावी दोनों का एक भाग है, ये सी नंबर आपका हो जाएगा थर्टी फोर का। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं थर्टी फाइव नंबर का। थर्टी फाइव का आपका है फ्रेंड कि निम्न में से किसे बॉन्डिंग मूलकलन के माध्यम से तैयार किया जाता है, यानी मूलकलन जो आपका है बायोलॉजी का क्वेश्चन है के माध्यम से तैयार किया जाता है। तो थर्टी फाइव का जगह सी, यीस्ट जो है, यीस्ट जो है अमीबा यीस्ट जो है, यीस्ट जो है आपका जो है ये मुकलन के माध्यम से तैयार होता है, ठीक है। ये एक प्रजनन का विधि है फ्रेंड। चलिए थर्टी सिक्स देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अग्रण पौधा कार्बन डाइऑक्साइड और जल की ऊर्जा के पाइरुवेट के माध्यम से पोषित करता है? तो थर्टी सिक्स का आपका जगह सी, से है सूत्रकणिका माइटोकॉन्ड्रिया के माध्यम। फ्रेंड थर्टी सेवन का एक्स पीले रंग का एक पाउडर और यदि इसमें हवा में खुला छोड़ दिया जाए जाता है तो इसमें तीक्ष्ण के गंध आने लगती है। यह पानी, यह पीने का पानी कीटाणु मुक्त करता है। यह कास्टिक चूना की क्लोरीन गैस की प्रतिक्रिया कर किया जाता है और एक्स की पहचान करें कि एक्स का जो पीला रंग का पाउडर है उसका पहचान करने वाला है। तो थर्टी सेवन का आपका जो होगा C S C O C O two, ठीक है। इसका जो है क्या नाम है, इसका नाम आप नीचे जरूर लिखिएगा, ठीक है। आपका कास्टिक सोडा का नाम क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा C A O C L two, ठीक है, क्लोरीन। नीचे आप लोग आती है थर्टी एट का, देखिए थर्टी एट का आपका लिखा है जब किसी अनावश्यक वस्तु किसी इलेक्ट्रॉन में जोड़े आते हैं तो वह वस्तु क्या होता है। तो आप लोग देखिए थर्टी एट का क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों, यह बी नका, न, नकारात्मक रूप से आवेशित हो जाता है, यह तो नेगेटिव रूप से इसमें आवेशित हो जाता है, ठीक है। थर्टी नाइन का आप लोग देख लीजिए, नींद में से कौन सा एंजाइम पेट के अंदर प्रोटीन पाचन में शामिल होता है? तो कौन सा जो एंजाइम है जो प्रोटीन का जब पाचन करता है वो थर्टी नाइन का आपका हो जाएगा डी, पेप्सिन। पेप्सिन जो प्रोटीन है वो आपका जो प्रोटीन का पाचन में शामिल होता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका फोर्टी नंबर देखिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह का आपका जो है थोड़ा छोटा छोटा न्यूमेरिकल आपसे पूछेगा। जब किसी इलेक्ट्रॉन बल्ब में फिलामेंट पाँच मिनट तक 0.75 करंट का लिया जाता है तो पूरा सर्किट में प्रवाहित आवेश की मात्रा क्या है। देखिए इसको हम लोग डिस्कस थोड़ा कर लेते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका टी समय दिया है, समय दिया है पाँच मिनट और आपका जो है आई दिया है, यहाँ पर आई दिया हुआ है जीरो पॉइंट सेवन फाइव, आप लोग समझिएगा। तो आपका जो फार्मूला होता है आई बराबर क्यू बाय टी, ठीक है। तो आपका क्यू कितना दिया है आप लोग देखना, समझना चाहिए। क्यू नहीं दिया है, आपको क्यू निकालना है। टी कितना दिया है तो पाँच मिनट, मिनट को आपको सेकेंड में गुना करने के लिए साठ हो जाएगा। आई कितना दिया है तो जीरो पॉइंट सेवन फाइव, इसको पचहत्तर बाय सौ कर सकते हैं, कर सकते हैं कि नहीं, इसको काट दीजिए, ठीक है। ये एक जीरो गया, एक जीरो गया, ये पाँच दूनी, ये दो गया, ये दो आ गया, ये गया, ये गया, तीन हो गया। पचहत्तर को गुना कीजिए तीन से, कितना आएगा फ्रेंड, आप लोग पचहत्तर को गुना कीजिए तो आपका आ जाएगा दो सौ पच्चीस। इसका आंसर कितना हो जाएगा फ्रेंड, ये चालीस का जो आंसर हो जाएगा ये दो सौ पच्चीस। इस तरह करके आपको निकलना है आई बराबर क्यू बाय टी। तो ये आप थोड़ा जो है आ, लिख लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड। चलिए फोर्टी वन नंबर हम लोग डिस्कस करते हैं। फोर्टी वन नंबर आपका जो है निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण हरे मटर के मेंटल के साथ विषम लक्षणों का भाग नहीं है, नहीं है, याद रखिएगा नहीं है। तो सी का है चिकनावन खुरदरा जो है वो आपका नहीं है, बाकी सब का सब आपका जो है जो है मेंटल का जो साथ जो लक्षण थे विषम लक्षण उसमें था, ठीक है। चलिए फोर्टी टू नंबर हम लोग देखते हैं। फोर्टी टू नंबर में आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक डायफ्रेम के बारे में सही है, ठीक है, डायफ्रेम के बारे में सही है। तो फोर्टी टू का है ए, डायफ्रेम सामान्य समापन का धनुषाकार का होता है। देखिए दोस्तों धनुषाकार का होता है, आप लोग देखे होंगे डायफ्रेम जो हम लोग के नीचे रहता है छाती के पास, या ऐसा करके धनुषाकार रहता है, ठीक है। आप लोग देखा है फिगर में आप लोग देख सकते हैं, बायोलॉजी का जब क्लास होगा तो आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो फोर्टी टू हो गया। चलिए फोर्टी थ्री का हम लोग देखते हैं कि बायोगैस को किस अन्य नाम से भी जाना जाता है। तो बायोगैस का हम गोबर गैस के भी नाम से जानते हैं, ठीक है। बायोगैस को गोबर गैस के नाम से भी हम लोग जानते हैं, मीथेन के नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए फोर्टी फोर नंबर हम लोग देखते हैं कि निम्न में से कौन सा एक उभयलिंगी फूलों के बारे में सही है, उभयलिंगी फूलों के बारे में सही है। तो फोर्टी फोर का होगा बी, उनमें से पुंकेसर और अंडप दोनों होते हैं, ठीक है। ये उभयलिंगी फूलों के बारे में है कि यह पुंकेसर और अंडप दोनों प्रकार के होते हैं। चलिए फोर्टी फाइव हम लोग देख सकते हैं। फोर्टी फाइव है कि वाष्पीकरण के गुप्त ऊष्मा क्या है, वाष्पीकरण के गुप्त ऊष्मा क्या है, सी होगा तापमान के बदले बिना पानी को पूरी तरह से भाप में परिवर्तित करने हेतु आवश्यक ऊर्जा, तो इसका सी हो जाएगा फोर्टी फाइव का, ठीक है। फोर्टी सिक्स का देखिए, पीरियड में बाएं से दाएं संचलन करते समय इलेक्ट्रॉन की बंधुता क्या होती है। जो आपका जो है पीरियडिक टेबल है इसी के बारे में गया है, जब हम लोग बाएं से दाएं की ओर जब जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन की बंधुता क्या होती है। तो फोर्टी सिक्स का आपका बी हो जाएगा, बढ़ जाती है, जैसे बढ़ जाती है, ठीक है। चलिए फोर्टी सेवन का देख लीजिए फ्रेंड, आप लोग तो थोड़ा न्यूमेरिकल है तो फोर्टी सेवन का जो होगा इसका डिस्कस करेंगे हम, वीडियो लॉन्ग हो जाएगा, सी नंबर, ठीक है। आप Telegram group से जुड़ जाइएगा, यहाँ पर आपको फुल्ली आपको मिल जाएगा फोर्टी सेवन का। चलिए फोर्टी एट हम लोग देख लेते हैं।
फोर्टी एट नंबर है आपका कि आवर्त सारणी में कौन सा तत्व उच्चतम इलेक्ट्रॉनिक बंधुता होती है, सबसे अधिक उच्चतम इलेक्ट्रॉनिक बंधुता किसी होती है? तो आपको दोस्तों बता दें क्लोरीन की जो है सबसे ज़्यादा आपका इलेक्ट्रॉनिक बंधुता होती है क्लोरीन का। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको आप लोग जो है कॉपी में जरूर नोट कर लीजिएगा। चलिए फोर्टी नाइन देखते हैं, प्रेसबायोपिया दृष्टि का एक आवर्तक दोष है, इनमें से किस कारण से होता है? तो आप लोग से फोर्टी नाइन का यहाँ पर हो जाएगा सी, ये दोनों सिलियरी मांसपेशी को धीरे धीरे कमज़ोर होने से और आई लेंस को कम होने से कम होते हुए लचीलेपन के कारण ये आपका जो होता है प्रेसबायोपिया दृष्टि, ये एक आँख का जो है रोग है। ठीक है, नीचे चलिए आते हैं फिफ्टी नंबर देखिए, अवतल दर्पण का एक प्रतियमान छवि लेने के लिए वस्तु को कहाँ रखा जाता है? अवतल दर्पण का एक प्रतिमा प्रतियामान छवि लेने के लिए वस्तु को कहाँ रखा जाता है? तो पचास का आपका डी, केंद्र बिंदु और दर्पण के बीच। यहाँ तो केंद्र बिंदु और दर्पण के बीच जो है आपका है, वस्तु को रखा जाता है एक प्रतिमान छवि लेने के लिए। ठीक है फ्रेंड, देखिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्टी नंबर हो गया, फिफ्टी वन के बारे में डिस्कस कर लें। फिफ्टी वन, इनमें से कौन सा उपकरण विद्युत प्रतिरोध को मापता है? तो प्रतिरोध को क्यों मापता है? ओम मीटर। ओम मीटर जो है यह आपका प्रतिरोध को नापता है। वोल्ट मीटर आपका जो है वोल्टेज को नापता है। आमीटर आपको करंट को नापता है। इस तरह करके आपका जो है पोटेंशियोमीटर आपका विभवांतर को मापता है। तो इस तरह करके आपको पढ़ना है दोस्तों। आप लोग देखिए 51 आपका क्वेश्चन का डिस्कस कर दिया है, बाकी जो 49 क्वेश्चन आपको नेक्स्ट पार्ट में मिलेगा फ्रेंड। यदि वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल में विजिट किए हैं तो पहली बार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा, ताकि जैसे ही नोटिफिकेशन आए पार्ट टू को तो आपको मिले। लाइक कीजिएगा फिर भी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, आपको लोग पार्ट टू जरूर लेके आएंगे और जल्दी लेंगे आएंगे और पूरी तरह से क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे फ्रेंड, आप लोग को बहुत ही बेनिफिट होगा। PDF आपको नेक्स्ट पार्ट में आपको जैसे आएंगे दोस्तों, उसके बाद आपको PDF आपको Telegram group में मिल जाएगा विद आंसर, आंसर के साथ आपको PDF मिलेगा दोस्तों। इसलिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस बार आपको JSSC CGL और सचिवालय का जो vacancy LDC का आपको क्वालिफाई करवाना है और आप लोग कीजिएगा, इस बार जॉब लेके ही जाइएगा। तो प्लीज़ आप लोग पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए और घर से ऑनलाइन क्लास कीजिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।